बजटिंग क्या होती है, कैसे करनी होती है और उसके थ्रू आपकी ज़रूरतें, आपकी ख्वाहिशें और आपकी इन्वेस्टिंग कैसे पूरी हो सकती है, जानेंगे इस वीडियो में। दोस्तों, जब से मैं personal finance के वीडियोस बना रहा हूँ और मैं बताता हूँ कि इक्विटीज़ में डालिए, कॉर्पोरेट बॉन्ड्स खरीदिए, गोल्ड खरीदिए, कुछ भी ऐसा हो, सबसे बेसिक क्वेश्चन जो मुझसे पूछा जाता है वो ये होता है कि जब हमें सैलरी मिलती है या जब हमारे पास कुछ पैसा आता है तो उसको एलोकेट कैसे करें, क्योंकि हमारी कुछ ज़रूरतें हैं, हमारे को रेंट का पैसा देना है, अपने बिल्स का पैसा देना है, अपने खाने का पैसा देना है, ट्रांसपोर्टेशन में इतना जाता है, फिर हमें फ़ोन भी ख़रीदना है, बाइक गाड़ी ख़रीदनी है, शायद घर भी ख़रीदना है, छुट्टियों पे भी जाना है, अभी नहीं लेकिन कभी तो जाना ही होगा, और फिर आप बोल रहे हैं इन्वेस्टिंग भी करिए, तो how should one think about it. इस वीडियो में मैं आपके साथ एक बहुत ही बेसिक बजटिंग प्रिंसिपल शेयर करूंगा, लेकिन एक twist के साथ। आपने शायद 50-30-20 budgeting प्रिंसिपल का नाम सुना होगा और मेरे हिसाब से वो काफ़ी अच्छा स्टार्ट है। मैं बताऊंगा आपको कि क्या होता है, लेकिन मुझे लगता है कि जैसे जैसे आप बड़े होते हैं, अपने ट्वेंटी से अपने थर्टीज़ में जाते हैं या अपनी फर्स्ट जॉब से अपनी दूसरी तीसरी जॉब में जाते हैं, ये 50-30-20 rule नहीं चलता है। क्या चलता है देखेंगे। सबसे पहले बजटिंग होती क्या है। बजटिंग बेसिकली एक बहुत ही सिंपल सा एक्सरसाइज है, which means कि जो भी आपका पैसा हर महीने आ रहा है, फ्रॉम योर आ रहा है <laughs> आ रहा है फ्रॉम योर सैलरी, आप फ्रीलांसिंग कर रहे हैं या आप नौकरी कर रहे हैं या आपका बिजनेस है, जो भी कुछ हो, there is an income that you are getting at a personal level और उसके अगेंस्ट आपके expenses होते हैं। अब expenses के तीन मेन कैटेगरीज होती हैं। ज़रूरतें, विच आर योर नीड्स, ये ऐसी चीज़ें हैं जो आपको करनी ही करनी है। आपका रेंट हो गया या आपका ईएमआई हो गया घर का, हाँ घर का ईएमआई हो गया, या अगर कोई और आपने लोन लिया हुआ है उसका ईएमआई है, आपका खाना हो गया, आपके बेसिक कपड़े हो गए, आपके बिल्स हो गए, बिजली का, फ़ोन का, इंटरनेट का, कोई नेटफ्लिक्स, यूट्यूब, जो भी सब्सक्रिप्शन है, बेसिक चीज़ें। That is your need and you have to of course service that. फिर आती हैं आपकी वांट्स, आपकी इच्छाएं, जो कि होती हैं कि मुझे एक फ़ोन खरीदना है या मुझे एक बढ़िया सा कैमरा खरीदना है या मुझे बढ़िया से माइक्रोफोन्स, हेडफोन्स खरीदने हैं या मुझे गाड़ी चाहिए या बाइक लेनी है या अल्टीमेटली घर लेना है या इस साल मैं एक बहुत अच्छे vacation पे जाना चाहती हूँ, चाहे वो इंटरनेशनल हो या देसी हो, whatever the case may be. So things that you want from a desire perspective. And then तीसरा है कि भाई ankur warikoo हर हफ्ते आके बोलते रहते हैं invest करो, invest करो, invest करो, पैसे हैं नहीं, invest करवा रहे हैं, मेरे पास ये सारा नॉलेज आ चुका है, लेकिन मुझे नहीं पता कि कितना invest करना चाहिए, मुझे नहीं पता कि क्या क्या होना चाहिए उसका तोड़। सो There is a process called budgeting which helps you make a mental model of that. अब सबसे फंडामेंटल एक बजटिंग प्रिंसिपल या मॉडल होता है 50 30 20। What it says is कि जितनी भी आपकी सैलरी या इनकम है उसका 50% should go towards your needs, क्योंकि वो आपकी ज़रूरतें हैं तो उनको आपको पूरा करना पड़ेगा, and 50% should go there. 30% should go towards your wants, आपकी इच्छाएं, आपकी डिजायर्स, आपकी ख्वाहिशें, फोन, जो भी कुछ हो। And then 20% goes towards investing, saving for the future. Now, as a start, this is a really good model. तो अगर आपकी पहली पहली नौकरी लगी है and you have just started earning, या आपने अभी अभी अपना फ्रीलांसिंग शुरू किया है and your first money is coming in, 50 30 20 is a great rule to start with. But within 2 to 3 years, in fact I would say at the end of the first year itself, ये जो रूल है ये फेल होने लगता है। क्यों? क्योंकि आपकी जो नीड्स हैं, ज़रूरतें हैं, वो ना आपकी ग्रोइंग इनकम से हमेशा 50% पे नहीं रहेंगे। ये ज़रूरी नहीं है कि आप अगर एक साल बाद ज़्यादा पैसे कमा रहे हैं तो उसका पूरा 50% आप अपनी नीड्स पे डाल देंगे, क्योंकि आपकी नीड्स तो आपकी नीड्स हैं। अगर आप एक सिंगल पर्सन हैं, आपकी शादी नहीं हुई है, शायद माँ बाप को आपको खर्चा नहीं देना है या पैसे नहीं देना है, तो ऐसा तो है नहीं कि वो इतनी तेज़ी से बढ़ रहा है that 50% of whatever you earning as much as it is growing हमेशा उतना ही लगेगा। 50 30 20 अगर ज़िंदगी भर उतना ही रहे तो फिर तो आप कभी ज़्यादा सेव या इन्वेस्ट कर ही नहीं पाएंगे। अगर आपने अपनी पहली नौकरी से बीस हज़ार या पच्चीस हज़ार रुपये महीने से शुरू करी है और अब पाँच सात साल बाद आप पचास या साठ या सत्तर हज़ार रुपये कमा रहे हैं, तो उसका बीस परसेंट मतलब सिर्फ पंद्रह हज़ार रुपये ही अगर आप डालेंगे हर महीने तो भाई इतना ज़्यादा नहीं बनेगा। Your retirement and your education and your marriage and your kids education, वो सारी चीज़ें कवर नहीं होंगी। So the model has to change. That is what I want to tell you today. I have come up with a model which is personally something that I have used. मैं बहुत लेट था इसको यूज़ करने में, so I would love for you to use it when you are in your twenties, ताकि अगले पचास सालों तक आप इस मॉडल को यूज़ कर सकते हैं। And the model is basically built on compounding. Compounding में मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं। एक how to invest in your twenties video है जो आप प्लीज़ देखिएगा इस वीडियो के तुरंत बाद, क्योंकि उससे आपको पता चलेगा कि जो आप पैसा सेव करेंगे उसको इन्वेस्ट कहाँ करना है। लेकिन उसके पहले सेक्शन में मैंने कंपाउंडिंग के पावर में बात करी थी। कंपाउंडिंग बेसिकली ये होता है कि आप हर साल अगर एक रेगुलर रेट ऑफ रिटर्न कमाते रहेंगे तो पहले पहले तो वो बहुत धीरे से बढ़ेगा, लेकिन उसके बाद वो तेज़ी से बढ़ने लगेगा, क्योंकि जो बेस होगा ना जिस पे वो 10% 15% जो आप कमा रहे होंगे हर साल, वो बढ़ता रहेगा। और जैसे जैसे वो बढ़ेगा वो 10-15% आपको हर साल बहुत बड़ा सा एक चंक देंगे। And the basic assumption of compounding होता है कि आपके पास वक्त है। अगर आप अपने ट्वेंटीज़ में हैं तो आपके पास ये चीज़ है, आपके पास वक्त है। इसका मतलब कि आप जितनी जल्दी इस बजटिंग प्रिंसिपल को अडॉप्ट कर सकते हैं, उतना ही पावर ऑफ कंपाउंडिंग आपको अनुभव करने को मिलेगा, क्योंकि आपके पास वक्त होगा till the time you are earning. मेरा बजटिंग मॉडल आपको बेसिकली ये बोलता है कि आपको सिर्फ 10 साल इन्वेस्ट करना है, सिर्फ 10 साल। आपके पास जितना भी पैसा है, अगर आप 20 साल से शुरू करते हुए सिर्फ 30 साल तक इन्वेस्ट करेंगे तो मैं गारंटी देता हूं आप कभी भी पैसे की कमी नहीं अनुभव करेंगे। लेकिन 10 साल तक पूरी शिद्दत के साथ इन्वेस्ट करना है। How to do that and how does it work, let's start. आपके लिए मैंने एक Excel शीट बनाई है, बड़े प्यार से बनाई है। मुझे Excel शीट बनाने में बहुत मज़ा आता है। तो ये Excel शीट जो है वो पूरे बजटिंग प्रिंसिपल के साथ काम करती है and we will now go into it. तो दोस्तों आप देख रहे हैं ये स्क्रीन, एंड स्क्रीन पे सबसे पहला है budget. Budget हम 2021 में हैं। आप, मैं अज्यूम कर रहा हूं कि एक फ्रेशर हैं तो आपकी सैलरी अभी तक जीरो है। अगर आप अपने ट्वेंटीज़ में हैं, आप काम करना शुरू कर चुके हैं, आप अपने थर्टीज़ में आप काम कर रहे हैं, व्हाटएवर द केस में भी, आप अपनी starting salary यहां डालेंगे, इंक्रीमेंट और फिर एंडिंग सैलरी। इंक्रीमेंट मतलब अगर इस साल आपको कोई भी इंक्रीमेंट मिला है, कोई भी आपकी तरक्की हुई है एंड इसकी वजह से आपको ज़्यादा सैलरी मिल रही है from last year. Ending salary दो लाख चालीस हज़ार रुपये का एग्जाम्पल लेते हुए करूंगा, which is twenty thousand rupees per month. हमने अपनी नीड्स, वांट्स और इन्वेस्टमेंट्स का स्टार्टिंग किया है 50 30 20। इसका मतलब 50% टुवर्ड्स योर नीड्स, 30% टुवर्ड्स आवर ख्वाहिशें, आवर डिजायर्स एंड 20% हम इन्वेस्ट करेंगे। तो इसका मतलब बीस हज़ार रुपये अगर मैं महीना कमा रही हूं तो उसमें से दस हज़ार रुपये मेरी ज़रूरतों की तरफ, छः हज़ार रुपये मेरी ख्वाहिशों की तरफ और चार हज़ार रुपये मेरे इन्वेस्टमेंट्स की तरफ जाएंगे। नाउ इज द की. अगले साल आपकी starting salary कितनी है? दो लाख चालीस, क्योंकि वहीं से आपने 2021 एंड किया था। फर्ज करिए कि इस साल आपको 10% का इंक्रीमेंट मिला है ऑन योर बेस सैलरी, तो मतलब आपको चौबीस हजार रुपये सालाना की इंक्रीमेंट मिली है। तो आपकी नई सैलरी है two lakh sixty four thousand. अब 50-30-20 rule तो ये बताता है कि इस two lakh twenty sixty four thousand को आप 50%, 30% और 20% में बांटेंगे and that will become your need, want and investment. मैं बोलता हूं गलत, ये नहीं करेंगे हम। बेसिकली जो ये चौबीस हजार रुपए के इंक्रीमेंट मिली है ना हमें, हम इसको उल्टा कर देंगे। इस चौबीस हज़ार को हम बोलेंगे, इस चौबीस हज़ार में से फिफ्टी परसेंट मेरी नीड्स नहीं, मेरी इन्वेस्टमेंट्स की तरफ जाएंगे, थर्टी परसेंट मेरे वांट्स पे और ट्वेंटी परसेंट मेरे नीड्स पर। फिर से दोहराता हूं, जो मेरी इंक्रीमेंट मिली है मुझे, उसका मैं fifty thirty twenty need, want और इन्वेस्टमेंट में नहीं डालूंगा, उल्टा कर दूंगा। Fifty percent investments, thirty percent want का वांट ही रहेगा, ट्वेंटी परसेंट नीड हो जाएगा। विच मीन्स अब दस हजार से मैं दस हजार चार सौ रुपये अपनी नीड्स की तरफ खर्च कर सकती हूं हर महीना, छह हजार से मैं अब छह हजार छह सौ रुपये खर्च कर सकती हूं और चार हजार से अब मेरी इन्वेस्टमेंट्स बढ़कर पांच हजार रुपये हो। आपकी एंडिंग सैलरी थी टू सिक्सटी फोर, दो हज़ार इक्कीस में वही सैलरी आपकी स्टार्टिंग होगी। फर्ज करिए फिर से आपको दस परसेंट इंक्रीमेंट मिलता है, तो इस साल टू लाख सिक्सटी फोर का आपको छब्बीस हज़ार चार सौ रुपये इंक्रीमेंट मिला। इस छब्बीस चार सौ को आप फिर से फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी की रेशियो में बांटेंगे, लेकिन उल्टा, fifty percent investments, thirty percent wants, twenty percent needs. समझ में आ गया ना? And what you will see is, इसकी वजह से जो हमारा रेशियो है ना वो चेंज हो रहा है। तो हमारा स्टार्टिंग रेशियो था फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी, लेकिन एक साल बाद हमारा रेशियो अब चेंज होके forty seven thirty twenty three हो गया, विच मीन्स आपने थोड़ा सा अपनी नीड्स की तरफ से पैसा निकालते हुए अपनी इन्वेस्टमेंट्स में डाला। बॉन्ड्स को हम यहीं रखेंगे, मैं बताऊंगा बॉन्ड्स को हम इंटैक्ट क्यों रख रहे हैं। एक और बार साल में किया तो वो forty five thirty twenty five हो गया। अब यही चीज़ आप अगले दस साल तक करिए। तो हम अज्यूम कर रहे हैं कि हर साल आपको दस परसेंट इंक्रीमेंट मिलेगा, विच मीन्स आपने दो लाख चालीस हजार रुपए से अपनी तनख्वाह शुरू करी थी, दो हज़ार तीस, दस साल बाद आपकी तनख्वाह तनख्वाह पांच लाख पचहत्तर हजार, पांच लाख पैंसठ हजार रुपए होगी, विच विल मीन कि आपके पास जो स्प्लिट होगा वो अब ये होगा, आप दस हजार से पंद्रह हजार रुपए अपनी नीड्स पे खर्च कर रहे होंगे, आपकी वांट्स छः से चौदह हजार रुपए तक चली गई होंगी और आपकी इन्वेस्टमेंट्स चार से सत्रह हजार रुपए तक चली गई होंगी। इसको समझने की कोशिश करते हैं। बेसिकली मैं क्या बोल रहा हूं, मैं एसेंशियली ये बोल रहा हूं कि जैसे जैसे आपकी सैलरी बढ़ती है, आपको उस सैलरी का जो इंक्रीमेंट मिल रहा है उसको ज़्यादा से ज़्यादा अपनी इन्वेस्टमेंट्स की तरफ डालना है। Because if you are able to do that in the first ten years of your life, पहले दस साल जहां आपकी ज़रूरतें कम है, जहां आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ कम है, जहां आपको ज़्यादा पैसा अपनी बेसिक जो वांट्स हैं वो चाहिए, लेकिन वो अगर आप पूरी शिद्दत के साथ, पूरे discipline के साथ दस साल अच्छे से invest करेंगे तो फिर आपको कभी भी और कुछ नहीं करना पड़ेगा। एंड इसका वादा मैंने किया था, मैं आपको बताऊंगा कैसे। ये समझ में आ गया? अब एंडिंग देखिए क्या हुई है। हमने स्टार्ट किया था, हमारी सैलरी का 50 परसेंट नीड की तरफ जाता था, 30 परसेंट वांट और 20 परसेंट इन्वेस्टमेंट्स, लेकिन 10 साल बाद 33 परसेंट हमारा नीड की तरफ जा रहा है, which is still a big amount. एक तिहाई हमारी सैलरी हमारी ज़रूरतों की तरफ जा रही है। 30 परसेंट बरकरार है क्योंकि हमने उसको चेंज नहीं किया, एंड 20 परसेंट का इन्वेस्टमेंट अब जाके 37 परसेंट हो चुका है, which is the smart investor. अब मैंने वांट को 30 परसेंट क्यों रखा? वांट को मैंने 30 परसेंट इसलिए रखा क्योंकि ये एक्चुअल लाइफ है। मैं नहीं चाहता कि आप अपना पूरा पैसा invest कर दें और ज़िंदगी जिए ही नहीं। ऐसा तो नहीं होना चाहिए कि अपने आप को मार के एकदम सिकुड़ के एक कोने में बैठ जाओ गरीबों जैसे और फिर बोलो कि आ साठ साल बाद, पैंसठ साल बाद मेरे पास करोड़ों ही करोड़ों हैं, और तब तक आप बूढ़े उड़ चुके होंगे। आपको अपनी ज़िंदगी जीनी है। Vacation होना चाहिए, मोबाइल फ़ोन होना चाहिए, गाड़ी बंगला होना चाहिए, whatever is it that you want, आपको बेसिकली उन ज़रूरतों की तरफ, उन ख्वाहिशों की तरफ अपना पैसा invest करना चाहिए। एंड क्योंकि ट्वेंटीज़ में मन भी ज़्यादा करता है पार्टी करने का और फिर एक अच्छी सी गाड़ी लेने का या बाइक लेने का या अपना एक अच्छा सा घर बनाने का, so I have kept that intact at thirty percent, क्योंकि इससे जो भी आप पैसा invest करेंगे या SAVE करेंगे to buy whatever you want, that will be a meaningful sum of money. For example, अगर आप इसको देखते हैं, दस साल बाद आप चौदह हज़ार रुपये महीना बचा रहे होंगे for your wants, which means एक साल के अंदर आप एक लाख सत्तर हजार रुपए बचा रहे होंगे, and that is a fairly big sum of money. आप अगर टोटल देखना चाहें तो आपने इन पूरे दस सालों में ग्यारह लाख रुपए बचाए होंगे टुवर्ड्स your wants. अब ये सारा ग्यारह लाख रुपए तो आपके बैंक में नहीं पड़े होंगे, लेकिन इन ग्यारह लाख से आपने एक गाड़ी ले ली होगी, एक फ़ोन ले लिया होगा, शायद अपने घर का कुछ ईएमआई या डाउन पेमेंट कर दी होगी, whatever the case may be, it is a significant amount of money and I have kept it that thirty. मैंने बस ये बोला है कि अपनी नीड्स, अपनी ज़रूरतों को कंट्रोल रखिए और उसको अपनी इन्वेस्टमेंट्स में। Now let's go to the next part of the budget. Needs में क्या क्या आता है? आपका रेंट आ गया, फूड, इलेक्ट्रिसिटी, मोबाइल, कपड़े, बेसिक कपड़े, हाँ ये नहीं कि फैशनेबल कपड़े, ट्रांसपोर्ट, इंटरनेट वगैरह वगैरह। तो हमने स्टार्ट करा था दस हज़ार रुपये से, अभी भी हम बीस हज़ार रुपये वाले में। तो फर्ज करिए आपका रेंट हो गया पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये, फूड पे आपने दो हज़ार रुपये खर्च कर दिए, इलेक्ट्रिसिटी का बिल पाँच सौ, मोबाइल फ़ोन का पाँच सौ, कपड़ों का पाँच सौ, ट्रांसपोर्ट का से हज़ार, इंटरनेट का पाँच सौ, दस हज़ार पाँच सौ आ रहा है। तो मोटा मोटा वही दस हज़ार के करीब करीब है। तो आपको इसी के अंदर अपना पूरा ज़रूरतों का खर्चा निकालना ही पड़ेगा। That is how the budgeting is done. तो हर साल जब आपकी इंक्रीमेंट आ जाएगी, आप बैठेंगे और बोलेंगे अब मुझे महीने का जब इतना मिलता है तो इसको मैं इन सारे बकेट्स में बांटूंगी and I have to be within ten percent of this amount. उससे ज़्यादा डिविएट नहीं हो सकता क्योंकि मेरे पास उतनी अलाउंस ही नहीं है। फिर आती हैं आपकी वांट्स। वांट्स में आपके पास क्या हो गया, गाड़ी बाइक हो गई, आप एक नया फ़ोन खरीदना चाहते हैं, एक फैंसी vacation करना चाहते हैं, महंगे कपड़े खरीदना चाहते हैं, आप बाहर पार्टी करना चाहते हैं, एक अच्छे से रेस्टोरेंट जाना चाहते हैं, व्हाटएवर द केस में भी, तो वो सारी चीज़ें। फ़र्ज़ करिए आपने अपने गाड़ी की तरफ बोला है कि मुझे एक गाड़ी चाहिए होगी तो मैं तीन हज़ार रुपये महीना बचाऊंगी, या बाइक चाहिए होगी, whatever the case is. Phone के लिए I will keep one thousand, vacation के लिए पाँच सौ, क्लोथ्स के लिए पाँच सौ और डाइनिंग आउट के लिए, whatever the case may be. And you will then split this and make a budget of that. इसमें आपको बिल्कुल बिल्कुल बैठना ही पड़ेगा, you don't have any option. फिर आ गई आपकी इन्वेस्टमेंट्स। इन्वेस्टमेंट्स में हमने चार हज़ार, अब इन्वेस्टमेंट्स के क्या क्या हैं, पी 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 एफ हो गया या पी एफ हो गया तो आपका ऑटोमेटिकली कुछ कटता होगा, उसको इसमें डाल दीजिए। आपने इंश्योरेंस ली हुई है, लाइफ इंश्योरेंस, हेल्थ इंश्योरेंस, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है अपनी इन्वेस्टमेंट्स के लिए। हालांकि वो इन्वेस्टमेंट की तरफ नहीं है, but it is securing the amount and the life that you have, तो it is important. Emergency fund में आपने कुछ डाला हुआ है, एफ डी करी हुई है, जो प्लीज़ मत करिएगा, लेकिन करी होगी। म्यूचुअल फंड में डाले हैं, स्टॉक्स में डाले हैं, रियल एस्टेट में कुछ डाला है, सोना में डाला है, क्रिप्टो में। You can then split and make that happen. तो चार हज़ार रुपये मैं कैसे invest करूंगी? ज़रूरी नहीं है कि ये सारी चीज़ों में डालना है। Whatever is it that you can do with the amount that you have, आप उसी से शुरू करेंगे। But here is the exciting piece now. मैंने आपसे क्या वादा किया था कि आप दस साल तक पूरी शिद्दत के साथ invest करेंगे, उसके बाद फिर आपको कुछ करने की जरूरत नहीं होगी, आप आराम से पैसे कमा सकते हैं। फ्यूचर इन्वेस्टमेंट्स देख, आप अगर दस परसेंट भी रिटर्न कमा पाएंगे, जो कि by the way bare minimum है, अगर आप सोना भी खरीद लेते हैं वो ही दस परसेंट दे देगा। इक्विटीज में invest करेंगे या अगर आप रियल एस्टेट में invest करेंगे या अगर आप combination of equity, gold, corporate bond ये सब में invest करेंगे, स्मॉल केस में करेंगे, तो वो सब आपको करीब पंद्रह से बीस परसेंट तो आराम से देंगे, लेकिन मैंने दस परसेंट से शुरू किया है। तो दो लाख चालीस हजार की सालाना सैलरी के साथ आप दस साल में बारह लाख रुपए बचाएंगे टुवर्ड्स योर इन्वेस्टमेंट, क्योंकि आपने वो हर साल दस परसेंट कमाए होंगे। यही दस साल बाद ग्यारह लाख रुपए अट्ठारह लाख रुपए बन चुके होंगे। यही दो हज़ार चालीस में बीस साल बाद आपने कुछ और पैसा नहीं डाला है, 2030 के बाद, मतलब 10 साल के बाद आपने invest करना बंद कर दिया, जो कि आप करेंगे नहीं, लेकिन मैं बोल रहा हूं कर दीजिए, बंद कर दिया, तो वही 12 लाख आपके 49 लैक्स बन चुके होंगे। 2050 में 30 साल बाद वो 1 करोड़ 32 लाख बन चुके होंगे। 2060 में 40 साल बाद वो 3 करोड़ 60 लाख बन चुके होंगे। और 2070, assuming that you are 20 और आप ऑफ कोर्स 2070 तक जिएंगे, तो वो 9 करोड़ 70 लाख रुपए बन चुके होंगे। ये सिर्फ सिर्फ दो लाख चालीस हजार starting salary से सिर्फ 10 साल invest करके सिर्फ 10% रिटर्न पे नंबर है। थोड़े से नंबर चेंज करें। starting salary मैं करता हूं 6 लाख रुपए, सब कुछ सेम रहा, 6 लाख रुपए, फिर आपको 10% इंक्रीमेंट इंक्रीमेंट मिली, मतलब साठ हजार रुपए की इंक्रीमेंट। वो साठ हजार रुपए आपने कैसे बांटे? 50 30 20, but in investment, want and need. <laughs> आपने 10 साल में 30 लाख रुपए बचाए टुवर्ड्स इन्वेस्टिंग, वो 10 साल के बाद 45 लाख रुपए हो चुके होंगे। 20 साल बाद 1 करोड़ 22 लाख, 30 साल बाद 3 करोड़ 30 लाख, 40 साल बाद 9 करोड़ और 50 साल बाद 24 करोड़, सिर्फ 10% इंक्रीमेंट पे। यही 10 को अगर मैं 12 कर देता हूं, look at how things change. 15 कर देता हूं, look at how things change. This is the power my friends, ये है पावर इस कंपाउंडिंग का और इस बजटिंग एक्सरसाइज का। आप बेसिकली बोल रहे हैं कि 10 साल के बाद अगर मेरी starting salary 6 लाख थी तो मैं कमा रही होंगी 14 लाख रुपए, और उस 14 लाख रुपए साल में से मैं हर महीने 43,000 रुपीस डाल रही होंगी। उस उसके बाद मैंने डालना बंद कर दिया, मैंने पैसे नहीं डाले उन 10 सालों के बाद, and that amount in only 20 years will be 2 crore 50 lakh रुपए। Just that. This is unbelievable जब आप पहली बार इसको नंबर्स में देखते हैं, लेकिन ये सच है। This is how it works. तो प्लीज़ इस Excel शीट को अभी के अभी डाउनलोड करिए, अपने नंबर को डालिए, आप जिस भी उम्र में हैं वहां से शुरू करिए, अगले 10 साल तक अपने आप को उस discipline फैशन में रखिए और फिर देखिए कंपाउंडिंग का कमाल। Ankur Warikoo signing off.
अभी के अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि अगर कोई भी नया वीडियो आए आपको उसके बारे में पता चले।